जो आदमी अपनी वाइफ का और अपनी मा का जिम्मेवारी नहीं उठा सकते वो देश की और देश के किसान की जिम्मेवारी कैसे उठा सकते इसको किसान की जरूरती नहीं है ये एक तरीके से ऐसा है कि जबरदस्ती किसानों के ओपर थोपा जा रहा है किसान जो है एक तरीके किसान अंदोलन के दौरान अनुराग पुनियाजी हैं जो लंडन में पढ़ाई करके आई हैं टूरिजम मैनेजमेंट की पढ़ाई की है इन्होंने, जानना चाहेंगे कि कैसे किसाना अंदोलन में शरीक होने का विचारा है आपके अलगा एक्चुली एक तो मैं क्योंकि किसान का लड़का हूँ, गाउं से जुड़ा हूँ, खेती क्या है, कैसे है, सब कुछ उस चीज़ को देखता हूँ, तो गवर्मेंट कोई भी आये, लेकिन कभी भी कोई भी गवर्मेंट किसान की तरफ इतना ध्यान नहीं देती है, और देती कोाँ से वन्टेत काव, आपके से अपने ही खेतों पर मजदूर बनकर रहे गाँगा, अभी हमारा देश जो है, क्योंकि जो हमारे प्रदान-मंत्री हैं, प्रदान-सेवक-जी हैं, वो तानاشाई की तरफ बढ़ रहे हैं, और जैसे पहले के टाइम में आजार होने से पहले East India Company थी, वो हमें लूटते थे, ऐसे ही इसमें होगा, उसमें क्या होता था, जो government होती थी, यह यह कहिए East India Company होती थी, अंग्रेज लोग जो होते थे, वो हर गाउं में यह हर एरिया में एक जमीदार को छोड़ते थे, अपना एक नमाइंदा छोड़ते थे, जो उन से अगवा होगी एक तो काम हमें उनके हिसाब से करना होगा अढ़ानी लिए कि एक चिप्स की कंपनी थी उसने अलू के लिए बोला किसान को कि भाई मैं इतना किसान जो है मैं इतना अलू लूँंगा आप आलू गाओ लूद्व्व किसानों ने आलू काया उसके बाद जब उन्होंने देखा कि पर निकला है और वह सारा अलू नहीं ले सकती तो अन्होंने क्या option डाल दिया कि जो इस गोल घेरे से जो है अलू निकलेगा वो हमारे फायदेगा है जो इससे चोटा या बड़ा है इस यूजलेस तो वो उन्होंने वापस कर दिया अब वो किसान कहां ले कर जाएगा उसको तो यह starting में क्या होता है कि किसानों को उसके फायदे गिनाए जाते लेकिन बाद में जब कोई competitor मार्केट में नहीं रहेगा कोई पूछने वाला नहीं रहेगा तो जो पूंजी पती हैं जो चंद पूंजी पती हैं जो मोदी जी के election campaigns में और इन सब चीजों में अपना पूंजी लगाते हैं सिर्फ और सिर्फ उनका हिसाप से सारा कुछ होग रहे हैं कि इस बिल में इतनी खासियत है कि किसान इसकी खासियत पर चरचाही नहीं करना चाय रहे हैं उन्हें तो सिर्फ इस पर बुरा ही नजर आ रहे हैं एक्चुली क्या है देखे अगर खास्यत होती तो पहली तो बात है वो चुपचाप क्यूं लेकर आते इस बिल्को बिना डिसकेशन के बिना किसान नेताओं के साथ अब वो फ्यूज गोईल जी को लेके गए हैं यूज गोईल जी क्या है इस चाइट अकांटेंट करता है उस उसको यह पता है कि जो मेरा पुंजी पती है मुझे उसका पैसा कैसे बचाना है बेसिक उसका यह होता है चाइट अकांटेंट का दस लाग की इंकम को वो पांच लाग की कैसे दिखाना यह काम होता है उसका तो वो किसानी खेती और जमीन के बारे में क्या जानता है वो कैस से सेटिस्वाइब कर सकता है किसान को दूसरी बात अपने तोमर जी जो कृषि मंतरी है वो तो सिर्फ वही बात कहते हैं जो उनको मोदी जी आमित्शा जी कहते के आगा आदे हैं अगर राजनात सिंग जी अमारे देश के परदान मंतरी होते तो ऐसा कभी ना होता क्योंकि व उठा सेथे कैसे समझ सकते अब तो यक फॉन कॉल के लिए बोल दिया है कि फॉन कॉल क्यों नहीं करते किसान तो कह रहा है कि आप फॉन कीजिये किसान तयार है कि किसान कह रहा है कि भई Why आज तक जब वाइट हाउज में लोग चड़े थे उस पर मोदी जी ने दिखाया था लेकिन यहां पर डेड़ सो से जादा किसान मर चुके हैं आज तक एक शब्द समवेदना का उनके मुझसे नहीं आया है क्यों कोई तो रीजन है फिर तो वह कैसे इस बिलको पास मनें परने कोई नहीं पर रहे और एक शब्द उनके नहीं बोल सकते तो उनको क्या फर्क पड़ता है लेकिन इनकालने के लिए तो बातचीत करें तो सही मोदी जी वह प्यूष गोइल जो सीए हैं उनको बिठा देंगे और दूसरा नरेंदर तो जो उनको कहते हैं वही वो बोलते हैं उससे आगे वो कुछ नहीं बोलते हैं और 26 जन्वरी से पहले तो नरेंदर तो मर्जी ने भी यह कहा था कि बहुत जल्दी यह दरना खतम हो जाएगा उस ट्रैम तो कोई सोलुशन नहीं निकला था फिर उन्होंने किस बेस पे यह कहा थ किसान के पास लेकिन मजबूरी है जब जमीन ही नहीं रहेगी तो क्या करेगा आदमी इस देश की 65 परसेंट पॉपुलेशन जो है वह एग्रिकल्चर के उपर डिपेंड है 65 और 17,000 अरब 17,000 अरब का बिजनस है यह आप यह गेम देगे 17,000 अरब और 65 परसेंट की जनसंग क्या अगर आप चंद पुझी पत्यों को दे दोगे तो आदा भारत आदे से ज़्यादा भारत तो वैसी गुलाम हो गया हम सकारात्मक नतीजों पर अगर बात करें तो आप क्या सजेशन देना चाहेंगे करें दो पुझी पती जिसके सामने गवर्मेंट बीज़िपी गर्मेंट नतमसतक है किसान कैसे जाएगा और दूसरी बात है वो मन चाहा उनको पज़न पैसा दे सकते हैं आपने बात चीत की हमसे अपनी बात रखी आपका बहुत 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 था क्या साथ UK से टूरिज्म की पढ़ाई करके आये अनुराग पुनिया जी रहे इन्होंने अपनी बाते रखी यह भी हल निकालने के पक्ष्में हैं लेकिन इनकी अपनी हलंग मांगे हैं ये किसानों के साथ इनकी मांगों के साथ खड़े हैं और इन्हें भी लगता है कि हल निकल जाए तो निकाल लेना चाहिए लेकिन इनकी मांगों के साथ